ज़ी जब दी काल है कि केड़ा सियासी मोड है पंजाब चो किस तना किस तना तो हून खतरनाक दो रहे है गा उथे जड़ी साथी सब्सक्राइब देश जड़ी पार्टी है कि उथे भी हून तरम तदर का लग ज़े है गा मैंनू ते मैसूस हो रहा है कि वह होन वाला है अगर आसी सोच देया कि एक हाली आज़ी पार्टी हैगी एंडी मुसलिम हैगी एंडी क्रिस्टिन ते हैगी हून तुसी देखो जटे भी हो रहा हैगा इसायाद अगेंट्स अगेंस जड़े कारना में हो रहने हैं कि कन्वर्ज पढ़िट हैगा पंजाब भी है करना में और जड़े भी हुन तोरी सुनोंगे अगे आरे हैं गया है अगे तोड़ा ज़र जड़ा ज़्या अगे थो तेन में पणुनी और ऑक ही कहर हैं गया है और जड़े कम होए ने एक ते पर सब तो पहना let's see captain ditches the congress which i thought was a good move because he'd been बड़ दुटी तिस से अपूंजर शीड यह जड़िध प्रिव पर बाद इलेख did सेघ अपटी झारे अपूंटी अप्री सेट समय पॉंजर कि अपन्छी इस इस पॉंगरेंब फडिक इस तान एंपर स्वेरेंगेंड इस एंपर इस दान्स पांट यह जिर टॉगी इस सब् विजप अवाट बाट सब्ट ए्स पर्यशान आट रट चार्ड़ और बाट रायना अब अट प्रॉजच का मिज प्रॉप टार्ड हुट्ड टार प्रॉड्य खेंज रडर रायनां अबच एंग इसकारेश थैंट अ काम मुट्री अर्ट है वर्ट बबाद्वी इस काड़ती है निया खिए मैं भी क्यों से कालिब बीक टायप विह एंट कि अनुंस ताया पत प्टीज़ फिए जींट साया पती प्क्राइब लिए फिरी प्रोड वितल जिए प्लाटम आयाप फिए टीज़ ऌन्लम टीज़ पिए इंट इस अजों पर्वाट in his region is uh... rejoyed Badal another big event that happened is Lucky in Chandigarh will that have a have a percolating effect in Punjab or not? I personally doubt that very much अधिनेश जोयल जी आपसे भी समझोंगा कि क्या कुछ है और फिर समझूंगा विजय शुकला जी से जो अभी वहां पंजाब में ही है और यह जानने की कोशिश कि क्या कुछ चल रहा है और इन आकड़ों के आधार पर जो सर्वे है वो क्या कुछ कहते हैं आए सबसे पहले आकड़ों को लेकर आए स्क्रीन पर क्या पंजाब के यह देखे पंजाब में कॉंग्रेस पार्टी को 68 से 70 सीटे आज की तारीक में आ रही है जो पिछले साल पिछले साल नहीं 2017 में 77 सीटे थी साथ आठ सीटों की कमी तो जरूर है लेकिन फिर भी सरकार यहां पर सरकार बनाने के लिए 59 सीट चाहिए जबकि 69 सीट आ रही है अगर इनका मीन निकाले तो 68 और 60 और 70 के बीच में आम आदमी पार्टी को 26 से 28 सीटे शिरोमनिया काली दल को 13 से 15 सीटे बीजेपी को यहां ए पास आओ लेकिन उससे पहले विजेश शुकला जी आप अगर जुड़े हुए हैं हमारे साथ शायद नहीं जुड़े हैं विजेश शुकला उनसे भी समझना चाहूंगा कि बीजेपी को 4-6 सीटे यह विजेजी जिरा समझाई आपकी आवाज आ रही है यह जो 4-6 सीटे है यह क्या कैप्टन अमरिंदर के साथ आने का असर है तो विजेश जी को जोड़ेंगे लेकिन शिविंदर जी इन आकरों के आधार पे क्या समिक्षा करेंगे क्या किस रूप में देखते हैं आप पूरा देखे मुझे लगता है कि अभी तक जिन स्टेट्स की हमने बात किये पंजाब सबसे दिल्चस्ट स्टेट है पहली बात तो यह क्योंकि अभी तक भी पंजाब एक ऐसा स्टेट है जिसमें आप जितने मर्दी सर्वेक्षिन कर दीजिए अभी तक मैं ग्राउंड में रहने पंजाब में 117 सीट्स हैं 117 में सबसे बड़ा रीजन है पंजाब का मालबा रीजन यहां और फिर उसमें हैं दूसरा रीजन है पंजाब का दोबा रीजन जिसमें 25 सीट्स हैं 25 में से चलिए Wyuw एचसी से हैं जहां जहां कॉंग्रस और अकाली का मुकाबला हो रहा है जहां बस्ता का एलाइंस है अकाली दल के साथ इसी तरह फिर आ जाता है तीसरा इनका शेतर पंजाब का माजा जहां 23 सीट्स है 23 सीट्स में आम आदमी पार्टी आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही और वहां मुक काबला में हम देखते हैं तो कॉंग्रस पार्टी को बढ़त मिल रही है जैसे कि आप दिखा रही है पर क्या वो इतनी बढ़त मिल रही है एक तो ये सवाल है तो Congress हाल फिरहाल तकड़ी है, ताकतवर है, क्या आगे चलकर भी बहुत ताकतवर रहेगी ये बड़ा सवाल है, दूसरी चीज, जो BJP की है, BJP को जोदी कोई seat मिल सकती है, देखो समझना बनता है, कि पहली बात तो Captain के साथ मिलने से कुछ भी नहीं उसको फाइदा हो रहा, त क्याप्टना मरेंदर सिंग खुद एक बहुत वीक उमीदवार हो चुके हैं, हलाके वो दो वार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, मान लीजिए कि Congress ने पट्यालाक शित्र में, क्याप्टना मरेंदर सिंग के विरुद, नबजोव सिंग सिद्दू जैसा उमीदवार खड़ा कर दिया, तो मेरा मानना है, क्योंकि मैं दो वार पट्यालाक शित्र में जाया है, कैप्टना मरेंदर को अपनी सीट निकालनी मुश्किन हो जाएगी, यह हालत बनी हुई है, तो कैप्टन के BDP के साथ मिलने से कुछ नहीं हुआ, पहली बात दूसरी बात, कोशिश यह हो र उनमें से रंजी सिंग ब्रंपुरा निकलकर फिर अकाली दल में शामल हो चुके हैं, इस BDP को जदी कोई सीट आएगी तो हुश्यारपुर और गुर्दासपुर में से आएगी, दो जा तीन सीट से जादा हमें वो कोई समभावना दिखनी रही, लेकिन लॉग टाइम में B हिंदू बनाम सिख का पता खेलने की, कि खालिस्तान का नाम लेकर जो पंजाब का हिंदू है, उसको ड्राया जाए, हिंदू बोटों का वो पोलराइस किया जाए, अब देखना होगा कि आगे चल कर वो कितना काम्याब होगी, एक काम वो अलग से कर रही है, वो हमें समझने वाला है, खास करके जो नौन पंजाबी शेतर से लोग आते हैं, उनको समझना जरूरी है, वो हो क्या रहा है, कुछ ऐसी आवाजों को आ रही है पंजाब में, उनकी अभी गिंटी बहुत कम है, यहां तक के एक उनकी कहां थोड़ी-थोडी तारी विदेश से भी जुड़ कर रही है, फिलहाँ एक अमरीकी राइटर है, पीटर फ्रेडरिक, उनकी किताब आई है सिक कॉक्स, सिक कॉक्स में उन्होंने इसकी निशान दही की है, कि USA में बैठी कुछ ऐसी संसाएं हैं, जिनको आन उफ करने का काम सेंटर गौर्मेंट भारत वाली का गौर्मेंट कर कर रही है, लेकिन वो कर रहे हैं अग्रेसिव टोन देने की, आप मतलर सिक्खों में को बढ़काने की, लेकिन उनका रिमोट कंट्रोल सेंटर गौर्मेंट के पास है, उन्होंने काफी सरी तत्थी भी दिया हुए, ये किताब तब आई थी, किसान अंदोलन में कुछ ऐसे तत्तों शामल से आपको याद होगा, जो 26 चनुरी वाली घटना में भी शामल रहे हैं, उन्होंने उनकी भी निशान देही किया, कि वो भी उनका भी रिमोट कंट्रोल कहीं न कहीं उपर है, दिल्ली दर्वार के पास है, अब उनको वो अपने इशारे पे नचाती हैं, कि आपको जारवा कि कश्मीर में एक लड़की के लब मेरिज का मामला या, अब आगे किया कि आप तमाव ऐसी आप आप तमाव ऐसी आप So, a quick read out about what I've said, temple break in Punjab, cops call it theft, priest says desegregation, center won't let anti-India forces destabilize Punjab says fully, Khalistan's back, captain sees alliance with BJP ahead of 2022 Punjab Poles, captain calls on Shah ahead of Punjab Poles panel to decide scene sharing, Then that, the new event where the SKM thinks it's gonna create a, decide on future of 22 groups, let's say Punjab farm political fronts war cry, 22 farmer groups float political front in Punjab, they've done it earlier, no impact, people trust SAT for a proven track record of development says Subbir, and this is what I was talking about, Brahmpura return, gives a Kalidal shot in the arm ahead of Punjab elections, this was the other thing I spoke about, AAP single largest party in Chandigarh, civic polls on Tendu, BJP stunned, AAP scores Big win in Chandigarh civic polls, and what else we have said, Chandigarh, just a trailer, Punjab is the movie AAP's Chatta, Chatta is a lightweight folks, don't believe what he says, this is essentially as far as I think is an urban party at this point of time, that don't have the bandwidth or the depth to take a state as complex as Punjab, but let's see, drugs case, MHA, lookout notice against Majid, yeah, now here's the thing, people think that this has been done by Chandni Sarkar, but it's not folks, The real culprit here is the MHA, this is pressure on Subbir, to probably tie up with the BJP and, BJP and Captain Sarkar, blast rocks, quote, one dies in Ludhiana, murder probe after autopsy, report SIT, Siddhu says publicly hang, FIR is Congress government's poll stunt, which hunt says Majidhya in Birlpi, this is wrong, Majidhya should get up and smell the coffee, one killed, six injured in Ludhiana, quote, blast bogey of terror, says Chani, Must ensure nobody hurts India's beams, unity says Modi, the first guy who's only hurting India's unity folks, believe me, is Modi, Ludhiana, blast accused head, Khalistan, Pakistan links, DJP, DGP, so like I said, this is going back to them, they found somebody in Germany, yeah, but this, apparently, this is also in the hands and strings are being pulled by the center, pro-Khalistan, radicals in Pakistan and Germany behind Ludhiana, blast is in terror, recalling Sikh gurus PM makes a Bharat pitch, if the PM has even a clue of the sacrifices of our gurus folks, I'll change my name, I will change my name, and he can recite even the names, ask about the names of the last two, uh, uh, sahbzadahs, ex-cricketer, Dinesh Mongia, Van Akali and two Congress MLAs joined BJP or spent carcasses, spent carcasses, BJP, Captain Party and Dinsa says it, he will have common manifest, I wonder what that common manifest was going to be, I'm waiting, eagerly, jay him. अब बाइस की रहे है, लेकिन राहुल लाल जी, आप क्या कह रहे हैं? दूसरी चीज़ की जो आपका, जो हम लोग देख रहे हैं, यह पूरा का पूरा उपिनियम पोल, यह आग्रे कोंग्रेस के बढ़त की स्थिती जो है कि मैं इसमें कहीं कोई सक्षुगा की बुंजाइस नहीं रिखती है, इसके पारण है. कॉंग्रेस ही एक मात्रहसी है, जो तीनो की तीनो चाहें बालना हो, चाहें दोआब, चाहें माजहा हो, यह सब जगहों पे, एक तरह से हर जगह वो उपस्थीत है, और हर जगह वो फाइट कातल सीरे से बे दिख रही है, किसी को भी लगना है, इन तीनो रिजय में अगर ल कर रहा है, तो एक तरह से चैन्दी सहर ने कहीं कहीं पंजाब में वो गैंचेंडर के रूप में वो नगर आ है, इसको हमों को बारना पड़ेगा, यह स्थित्या बदली है, और कॉंग्रेस का पत्ता था, चरंदी सिंह चैन्दी के रूप में, वो अब तक बिल्कुल सकलता कर रहा है, तो यह स्थित्नी बाते करें, कॉंग्रेस को वरिष नेता थे, लेकिन अगर पुराने जो भी हम लोग देखें वहाँ पर एंटी इंगंदेंसी फ्रक्टर उनको लेके कापी जादा था, उनको लेके राजी जी मराजगी भी कापी जादा थी पंजाब के जंता म तो जो समिकर्ण में अभी देख पा रहा हूँ, चुकि देखें, मालवा पर जो 69 सीट से, वहाँ पर भी कहीं कहीं, आम अभी पार्टी जरूर एक वह तक्क्रा देने का पुरा परियास करगा है, लेकिन अभी वह उस हालत में नहीं है को कॉंग्रेस को बड़ा तक्क्र दे होता है, लेकिन अभी चुकि जो बड़े किसान संगर्थान है, वह चुनावी राइनिती से दूर है, तो इसमें इन आकड़ों के उपर तो बहुत जादा जो है कि इसमें दायबाय होता हुआ, मैं नहीं देख पा रहा हूँ, इसलिए अभी कॉंग्रेस इस समय तक आज तक कॉंग्रेस वापर सुरक्षित नजर आ रही है, और वही यहां हम आकड़ों में भी देख रहे हैं कि कॉंग्रेस जो है, वह अपनी सरकार बनाती हुई पंजाब में दिखाई दे रही है, अमलेंदु जी क्या कहेंगे इन पूरे आकड़ों को देख करके आप बहुत देर स कि अखले आकटू